मिलन क्या हिमाले और भावना की नई शुरुवात हो पाई एक तरफ हिमाले ने अपनी पत्मी को खोया तो दूसरी तरफ भावना की पती प्रांजल की मृत्यू के बाद दुनिया उजड गई दोनों का यही अकेलापन उन्हें एक दूसरे के करीब ले आया और उन्हें एक महत्वपूर्ण निर्ने लेना ही पड़ा प्रांजल और हिमाले दोनों बच्पन से ही दोस्त रहे नौकरी वविवा के बाद भी उनकी निकट्ता बनी रही प्रांजल की पत्नी भावना को हिमाले की पत्नी रचना का साथ भी अच्छा लगता दोनों मित्रों की पत्निया जब तब बतियाती रहती प्रांजल की दोनों बेटियां मीता वगीता अपनी पढ़ाई लगभग पूरी कर चुकी थी और बेटा उज्वल अभी डाक्टरी के तीसरे वर्ष में पढ़ रहा था मीता की शादी में हिमालय अपने बेटे सौरब वबेटी रिचा के साथ मुंबई यथासमय पहुँच गए थे दोनों परिवार के बच्चे जब एक दूसरे के साथ रहे तो संबन्ध और भी पक्के हो गए एक दिन अचानक प्रांजल को हिमालय से अत्यंत दुखत समाचार मिला उसकी पत्नी रचना रेलवे स्टेशन के प्लाटफॉर्म पर सीधियों से फिसल कर गिर जाने के कारण गंभीर रूप से घायर हो गई है प्रांजल और भावना के मुंबई पहुँचने से पहली ही रचना की मृत्यू हो गई बच्पन के मित्र के कष्ट को समझते हुए भी प्रांजल और भावना समवेदना के दो शब्द के अलावा कुछ भी समझा नहीं पाए हिमाले दुखी वनितांद अकेले रह गए थे उनकी बेटी रिचा ससुराल में थी और सौरब की भी नौकरी दूसरे शहर में थी लोटते हुए हिमाले से वे कह कर आये थे जब भी मन करे हमारे पास आ जाया करना मन कुछ बदल जाएगा प्रांजल के बेटे उज्वल के विवा पर हिमाले मित्र के आगरा पर कुछ पहले आये थे मीता और गीता के विवा में वह पत्नी रचना के साथ आये थे वे दिन आंखों के सामने बार बार आ जाते प्रांजल और भावना उनके दुख को समझ रहे थे अत उन्हें हर तरह से व्यस्त रखने का प्रयास करते ताकि मित्र अपनी पीडा को कुछ सीमा तक भुला सके बाद में हिमाले का मन अपने अकेलेपन से बहुत उचाठ होता तो वह प्रांजल के पास ही आ जाते मुश्किल से दो साल गुजरे होंगे की प्रांजल भी गंभी रूप से बीमार हो गए और केवल एक माह की बीमारी के बाद भावना अकेली रह गई बेटियां और उजवल भावना को बारी बारी से अपने साथ ले भी गए पर वह तीन से चार महीने में घूम फिर कर दोबारा अपने घरोंदे में वापस आ गई पती के साथ सुखदुक की यादों के बीच उसे घर में हर तरफ प्रांजल ही दिखाई पड़ते कभी ऐसा आभास होता कि प्रांजल किचन में उसके पीछे आकर खड़े हैं और दूसरे ही क्षण उसे लगता जैसे प्रांजल उसे समझा रही हैं कि मैं तुम से दूर नहीं हूँ भावना बल्कि तुम्हारे बिलकुल पास हूँ और भावना चौक पड़ती भावना का अपने बच्चों के पास मन नहीं लगा जब हिमाले ने यह सुना तो हिम्मत करके कुछ दिन का अवकाश लेकर भावना के पास आए उन्हें देख कर भावना बिफर पड़ी प्रांजल की यादे जो ताजा हो गई जब रचना नहीं रही और हिमाले आते तो प्रांजल बार बार भावना से कहते मैं चाहता हूँ जो चीजे नाश्टे व भोजन में हिमाले को पसंद है वही बने जब तक वह हमारे साथ है हम उसकी ही पसंद का खाना व नाश्टा करेंगे भावना प्रांजल की बात इसलिए नहीं रखती कि हिमाले उसके पती के दोस्त है बलकि इसका दूसरा कारण भी था कि रचना की मृत्यू से हिमाले के प्रती उसे गहरी सहानुभूती हो गई थी लेकिन अब अब सब कुछ परिवर्तित रूप में था अब भावना किचन में घुस्ती ही नहीं हिमाले ही जो कुछ बना सकते थे बना लेते पर खाते दोनों साथ साथ भावना ने काफी समय तक बाते भी न के बराबर की हिमाले कहते तो वह तटस्त सी सुनती जवाब नपेतुले शब्दों में देती हिमाले स्वयन चोट खाए हुए थे इसलिए भावना की पीड़ा को समझते थे वह उसे समझाने का प्रयास जरूर करते जीवन मृत्यों में किसी का दखल नहीं चलता इनसान खुद परिस्थितियों के अनुसार जीवन व्यतीत करने को मजबूर है घाव कुछ हलका होने पर इनसान स्वयम अपने आसपास छोटी मोटी खुशिया खोजने का प्रयास करे हमें इस तथ्य को अपना कर ही चलना होगा भावना जी भावना की आंखों से बस आसू तपकते रहते वह बोलती कुछ नहीं हिमालय जाने लगे तो भावना से यह वादा जरूर लिया कि वह अपने खाने पीने का पूरा ध्यान रखेगी मन ठीक नहीं है तो क्या तन को स्वस्थ रखना जरूरी है समय के मरहम से भावना का घाव भरा तो हिमालय का जब तब आना उसे अच्छा लगने लगा बाते भी करनी शुरू कर दी नाश्टा भोजन भी उनके पसंद का बनाने लगी हिमालय को भी भावना के यहां आना अच्छा लगता मीता, गीता व उज्वल भावना से मिलने आये हुए थे तब ही हिमालय भी आ गए थे बेटियां चाह रही थी कि मा उनके साथ या भावना तयार नहीं हुई उनका कहना था कि उन्हें अपने इसी घर में अच्छा लगता है बच्चे मा को समझ रहे थे जहां उन्हें अच्छा लगे वही रहें हाँ उन्हें इस बात का अंदाजा जरूर लग गया था कि हिमालय अंकल के यहां रहने से मा के मन को कुछ ठीक लगता है अंकल बरसों से उनके पारिवारिक मित्र रही हैं और काफी समय उन लोगों ने साथ साथ गुजारा भी है मीता और उज्वल सोच रहे थे कि हिमालय अंकल जितना भी मा के साथ रह लेते हैं कम से कम उतने समय तो वे लोग मा की तरफ से निश्चिन से रहते हैं वैसे बच्चे चाहते कि उन में से कोई एक मा के पास अवश्य रहे लेकिन जब यह संभव नहीं था तो वे हिमालय अंकल पर ही निर्भर होने लगे और सागरा उन से कहते भी अंकल हम मा पर किसी प्रकार का दबाव नहीं डालना चाहते पर आप से आगरह करते हैं कि उनका हालचाल पूछते रहेंगे हम लोग भी यथा संभव शीग्र आने का प्रयास करते रहेंगे एक दिन हिमालय ने हिम्मत करके कहा भावना मैं समझता हूँ कि तुम्हारा कष्ट ऐसा है जिसका भागिदार कोई नहीं हो सकता फिर भी हिम्मत करके कह रहा हूँ यदि आप अपने जीवन में किसी हैसियत से मुझे शामिल करना चाहो तो मैं आपकी शर्तों के साथ आपको स्वीकार करने को सहर्ष तैयार हूँ इससे न केवल एक को बलकी दोनों को सहारा और बल मिलेगा